आप सभी का स्वागत है मेरी YouTube channel Devine Music में। आज मैं आपको बताऊंगी कलावे का दीपक जलाने से क्या होता है। दीपक से आशय है अग्नि का छोटा सा स्वरूप। इसे देव शक्ति का प्रतीक माना जाता है, इसलिए पूजा पाठ के दौरान आरती करना भी बहुत शुभ माना जाता है। इसके बाद ही पूजा पूर्ण मानी जाती है। इसलिए अब दीपक जलाने का क्या महत्व है मैं आपको यह बताऊंगी, आप सब ध्यान से सुनिएगा। सनातन धर्म में रोजाना सुबह और शाम में दीपक जलाने का विशेष नियम और महत्व है। किसी भी पूजा आराधना में बिना दीपक के पूजा को अधूरा माना जाता है। वहीं किसी भी तीर्थ स्थान पर जाते हैं तो दीपदान करना बहुत खास होता है। मंदिरों में रोजाना दीपक के जरिए भगवान की आरती और वंदनी की जाती है। अब ऐसे में अगर घर में बत्ती खत्म हो जाए या फिर अगर आप दिन के हिसाब से दीपक जलाते हैं तो लाल धागे की बत्ती बनाकर जलाई जाती है। इसका क्या महत्व है, किस दिन लाल बत्ती का दीपक यानी कि मोली का दीपक जलाना चाहिए, इसके बारे में पंडित अरविंद त्रिपाठी जी बताते हैं कि प्राचीन काल से ही हर शाम घर की चौखट पर दीपक जलाने की परंपरा चली आ रही है। इससे हर जगह सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है, जिसका मुख्य स्रोत सूर्यदेव हैं और उनके दीपक की बत्ती से निकलने वाले प्रकाश को वेदों में अग्नि और सूर्य का तत्व माना गया है। वहीं देवी देवताओं की पूजा में दीपक जलाने का विशेष महत्व है। अगर आप विधि विधान से पूजा नहीं कर पाते हैं तो भगवान के सामने सिर्फ दीपक जलाकर भी पूजा की जा सकती है। दीपक से आरती की जाती है, इसके बाद ही पूजा को संपूर्ण माना जाता है। अब मैं आपको कलावे के दीपक जलाने का महत्व बताऊंगी। कलावे की बत्ती बनाकर दीपक जलाना भी बहुत शुभ माना जाता है। इससे माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। इतना ही नहीं, अगर बत्ती खत्म हो गई है तो कलावे को काटकर उसकी बाती बनाएं और दीपक जलाएं। इससे घर में सुख समृद्धि और सौभाग्य का आगमन होता है और पूजा भी संपूर्ण मानी जाती है। हनुमान जी के सामने कलावे का दीपक जलाया जाता है। अगर आप मंगलवार के दिन व्रत करते हैं या पूजा पाठ करते हैं तो उनके समक्ष कलावे की बाती बनाकर दीपक जलाएं। इससे मंगल दोष से छुटकारा मिलता है और पवन पुत्र की कृपा भी बनी रहती है। हिंदू धर्म में हर मांगलिक कार्य के लिए मंत्र बताए गए हैं। कोई भी शुभ कार्य करने के दौरान इन मंत्रों का उच्चारण किया जाता है। वहीं दीपक जलाने के दौरान इस मंत्र को जरूर बोलना चाहिए। दीपो ज्योति परम ब्रह्म दीपो ज्योतिर्जनार्दना दीपो हर्तु मे पापम संध्या दीप नमस्तुते। शुभम करोति कल्याणम आरोग्यम धन संपदा शत्रु बुद्धि विनाशया दीपकया नमस्तुते। बोलो हनुमान जी की जय। इस मंत्र को आप रोज दीपक जलाते वक्त बोल सकते हैं। धन्यवाद।